यूपी के बल्या जनपत का एक्सिरा रोट कनेक्टिविटी के मामले में काफी मजबूत होने जा रहा है। भरौली से जहाँ पुर्वांचल एक्सप्रेसवे को जोडने के लिए फोरलेन का लिंक रोट बनेगा वहीं कुछी दूरी पर भरौली से उचाडी तक ग्रिनफिल् के लिए जमीन अधिगरहन किया जा चुका है जबकि पुर्वांचल एक्सप्रेसवे लिंक के लिए आठ गाउंग में जमीन का धिगरहन किया जाना है। ग्रिनफिल्ड एक्सप्रेसवे का शिलान्यास आज यानि सोमवार को केंद्रे मंतरी नितिन गटकरी करने वाले बिहार और यूपी में सड़क कनेक्टिविटी ऐसे होने जा रही है कि पटना लखनव और दिल्ली का सफर आसान हो जाएगा। बिहार को यूपी से जोडने के लिए बक्सर से भरॉली होते हुए हैदरिया इस्थित पुर्वांचल एक्सप्रेसवे से जोडने के लिए 17 कि फोरलेन लिंक रोड बनाने का प्रस्ताव को हरी जंडी मिल चुकी है जिसके लिए सर्वे का कारे भी पूरा हो चुका है अब आठ गाओं में जमीन अदिग्रहन किया जाना है इसके लिए शासन ने कारवाई का निर्देश दे दिया है यह फोरलेन लिंक रोड एनेच 31 से क इसके अलावा गाजीपूर के जंगीपूर से बिहार के छपरा इस्थित रिविल गंज तक बन रहे ग्रीनफिल्ड एक्सप्रेसवे को भी जोडने के लिए भरॉली से उचा डिह तक 17 किलोमीटर का फोरलेन लिंक रोड बनेगा यह लिंक रोड भरॉली से शुरू होगा औ और उचा डिह में ग्रीनफिल्ड एक्सप्रेसवे से जुड़ जाएगा कनेक्टिविटी को मजबूत करने के लिए भरॉली बक्सर के बीच गंगा पर नया पुल बन रहा है जो कुछी महीनों में चालू होने वाला है वहीं पुर्व का बना पुल छतिग्रस्थ होने के का भारी वाहनों के लिए प्रतिबंधित है अधिकारियों के नुसार नया पुल चालू होने के बाद इस पुल को भी मरम्मत कर चालू कर दिया जाएगा बिहार से पुर्वांचल एक्सप्रेसवे तक लिंक रोड का निर्मान एनेचे आई बक्सर की ओर से किया जाएगा और अधिकरहन इनके द्वारा ही किया जाना है वहीं बक्सर इस्थित फोरलेन गंगा पारकर भरॉली तक आएगी इस फोरलेन को उचाडी के पास ग्रिन फिल्ड से जोड़ा जाना है बक्सर से हैदरिया तक पुर्वांचल एक्सप्रेसवे का फोरलेन निंक रोड बनेगा जो एनेच याई बिहार द्वारा बनाया जाना है